इस बार सिलेबस में काफ़ी कुछ चेंज किया गया है, कई सारे टॉपिक्स आपके हटा दिए गए हैं, इसीलिए आपको अपना सिलेबस अच्छे से पता होना चाहिए ताकि आप एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म कर सको। और अगर आपको टॉपिक्स पता होंगे तो आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट टाइम भी बचेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं economics के सिलेबस के बारे में। तो आपको ऑलरेडी पता ही होगा कि जो आपका economics का सिलेबस है यानी जो एग्जाम है थ्योरेटिकल वो 80 मार्क्स का आएगा, क्योंकि आपका 20 मार्क्स का प्रोजेक्ट वर्क होगा। और ये जो 80 नंबर का एग्जाम है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, यानी दो बुक्स हैं आपकी, एक मैक्रो इकोनॉमिक्स और एक Indian economic development. Micro economics आप ऑलरेडी class 11th में पढ़ चुके हो, जो कि आपका बेस प्रिपेयर करता है मैक्रो इकोनॉमिक्स के लिए। तो आपकी जो मैक्रो इकोनॉमिक्स में चैप्टर है, सबसे पहले है national income and related aggregate, ये आपका 10 मार्क्स का है। फिर मनी एंड बैंकिंग, ये 6 नंबर का है। उसके बाद आ जाता है आपका इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट का डिटर्मिनेशन, ये आपका 12 नंबर का है। गवर्नमेंट बजट एंड इकोनॉमी 6 नंबर का है और बैलेंस ऑफ पेमेंट भी आपका 6 नंबर का है। तो इस तरीके से 5 चैप्टर्स यानी 5 यूनिट्स ये आपकी बनती हैं। फिर इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, तो सबसे पहले उन्नीस सौ सैंतालीस से 90 तक का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट था वो कैसे रहा, और फिर 1991 में जो रिफॉर्म्स हुए वो क्या हुए, ये आप पढ़ोगे। और ये सारे चैप्टर्स हैं आपके 12 नंबर्स के। फिर इंडियन इकोनॉमी में जो करंट चैलेंजेस हैं वो क्या है, यानी क्या वो प्रेजेंट समस्या है जिनको हमारी इकोनॉमी फेस कर रही है, ये 20 नंबर का है और इसमें आपके 2-3 चैप्टर्स बनेंगे। फिर आ जाता है डेवलपमेंट एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया, इसमें आप कंपेयर करोगे चाइना और पाकिस्तान के साथ, और ये है आपका 8 मार्क्स का। तो इस तरीके से दोनों ही बुक आपकी 40-40 मार्क्स की हैं। खुशी की बात यह है कि जो सेकंड बुक है वो आपकी थ्योरेटिकल है और फर्स्ट बुक में आपके न्यूमेरिकल्स और ग्राफ्स दोनों ही हैं। तो अब हम एक एक करके देख लेते हैं कि एक्चुअल में वो क्या टॉपिक्स हैं जो आप हर एक चैप्टर में पढ़ोगे। तो सबसे पहले फर्स्ट बुक यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स, इसका सबसे फर्स्ट यूनिट यानी national income and related aggregate. तो सबसे पहले आप इसमें बेसिक पढ़ोगे कि मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होती है, और जब आप बुक पढ़ोगे मैक्रो इकोनॉमिक्स की तो कई सारे आपकी जो टर्म्स आएंगी न्यू, तो उसमें टर्म्स होंगी कि कंजम्पशन क्या होते हैं, कंजम्पशन गुड्स क्या होते हैं, कैपिटल गुड्स क्या होते हैं, फाइनल गुड्स क्या होते हैं, इंटरमीडिएट गुड्स क्या होते हैं, स्टॉक्स एंड फ्लोज का क्या मतलब है, ग्रॉस इन्वेस्टमेंट क्या होती है एंड डेप्रिसिएशन क्या होता है। ये पढ़ने के बाद फिर आप पढ़ोगे कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम, इसमें सिर्फ और सिर्फ 2 सेक्टर मॉडल्स ही पढ़ना है, इसके 3 सेक्टर और 4 सेक्टर्स भी होते हैं, वो आपको नहीं करने हैं। फिर National Income आप निकालना इसमें सीखोगे और एक लॉन्ग क्वेश्चन इसमें से जरूर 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 आएगा। तो इसके 3 मेथड्स होते हैं, एक तो वैल्यू एडेड मेथड या फिर हम कहें प्रोडक्ट मेथड, दूसरा एक्सपेंडिचर मेथड और तीसरा इनकम मेथड। इन तीनों मेथड से ही आपको इनकम निकालना सीखना है। और उसके बाद फिर जीएनपी यानी gross national product, net national product, gross domestic product यानी जीडीपी, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट एनडीपी, ये अलग अलग प्राइस पर होते हैं, यानी मार्केट प्राइस पर, फैक्टर कॉस्ट पर, रियल और नॉमिनल जीडीपी, ये सब करोगे। जीडीपी डिफ्लेटर क्या होता है, जीडीपी एंड वेलफेयर में क्या रिलेशन होता है, ये सब आप करोगे। उसके बाद आ जाता है मनी एंड बैंकिंग। ये चैप्टर आपको अच्छा लगेगा क्योंकि इसमें मिलते जुलते टर्म्स आपको मिलेंगे जो आप पहले से ही जानते हो। तो मनी का क्या मतलब होता है, इसके क्या कार्य होते हैं, सप्लाई ऑफ मनी यानी मनी की पूर्ति कैसे होती है, कहाँ से होती है। तो पब्लिक के पास जो पैसा है, डिमांड डिपॉजिट्स है बैंक में, इस सबसे मिलाकर मनी सप्लाई कैसे होती है, मनी क्रिएशन कैसे करते हैं बैंक सिस्टम, क्रेडिट देकर यानी लोन देकर। जो फिर सेंट्रल बैंक है, इंडिया का सेंट्रल बैंक कौन सा है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसी तरीके से हर एक देश का अपना सेंट्रल बैंक होता है। तो हमारे देश का सेंट्रल बैंक है आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके क्या कार्य होते हैं, तो इसका सबसे पहला कार्य है यह बैंकों का बैंक कहलाता है यानी बैंक ऑफ इशू, गवर्नमेंट का बैंक कहलाता है, बैंकर्स बैंक कहलाता है, क्रेडिट को कंट्रोल करता है थ्रू बैंक रेट यानी जिसमें हम बोलते हैं रेपो रेट। आपने न्यूज में भी सुना होगा कि आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी हुई है, इसने रेपो रेट को बढ़ा दिया या कम कर दिया या कोई भी चेंज नहीं की। तो इन सब के थ्रू ये महँगाई को कम करने की कोशिश करती है या फिर महँगाई और मंदी पर कंट्रोल करने की कोशिश करती है। तो ये सारे कार्य आप यहाँ पर सीखोगे। फिर कैश रिजर्व रेशो क्या होता है, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो यानी एसएलआर क्या होता है, repo rate and reverse repo rate क्या होता है, ओपन मार्केट ऑपरेशंस क्या होते हैं, मार्जिन रिक्वायरमेंट क्या होती हैं। तो काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी, साथ ही साथ नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। उसके बाद थर्ड यूनिट आ जाती है इनकम एंड एम्प्लॉयमेंट का डिटर्मिनेशन। तो एग्रीगेट डिमांड, आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स जो कि class 11th में पढ़ी थी उसमें आपने मार्केट डिमांड पढ़ी थी और व्यक्तिगत डिमांड पढ़ी थी। अब यहाँ पर आप पूरे देश की डिमांड पढ़ोगे और उसके क्या कॉम्पोनेंट्स हैं। फिर प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या होता है और प्रोपेंसिटी टू सेव क्या होता है, और कई सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन इसमें बनते हैं। शॉर्ट रन इक्विलिब्रियम क्या होता है, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर एंड मैकेनिज्म आप पढ़ोगे। फुल एम्प्लॉयमेंट का क्या मतलब होता है और इनवॉलेंटरी अनएम्प्लॉयमेंट का क्या मतलब होता है। फिर अगर देश में एक्सेस डिमांड हो तो उसकी क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, डिमांड कम हो तब क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, किस तरीके से इनको सुधारा जा सकता है, गवर्नमेंट किस तरीके से इसमें ट्रेंड लेती है यानी वो खर्चों को, टैक्सेस को, मनी सप्लाई को किस तरीके से उसमें कंट्रोल करती है ताकि ये सारी प्रॉब्लम्स हमारी सॉल्व हो जाए। उसके बाद आता है government budget and the economy, यानी जो गवर्नमेंट बजट है उसका क्या मतलब है, उसके क्या उद्देश्य होते हैं, उसके क्या कंपोनेंट्स हैं। फिर जो रिसीट्स होती हैं यानी जो प्राप्तियाँ होती हैं वो क्या है, उनके कितने प्रकार होते हैं, जैसे रेवेन्यू रिसीट्स क्या होती है, कैपिटल रिसीट्स क्या होती है, एक्सपेंडिचर्स क्या होते हैं, revenue expenditure and capital expenditure क्या होते हैं, बैलेंस्ड क्या होता है, सरप्लस एंड डिफिसिट बजट क्या होता है और किस तरीके से गवर्नमेंट इसको मेजर करती है। फिर आता है बैलेंस ऑफ पेमेंट। ये बैलेंस ऑफ पेमेंट अकाउंट का क्या मतलब होता है, क्या इसके कंपोनेंट्स होते हैं, सरप्लस एंड डिफिसिट ये सब क्या होता है, फॉरेन एक्सचेंज रेट क्या होता है, फिक्स्ड एंड फ्लेक्सिबल रेट्स क्या होते हैं, रेट एक्सचेंज रेट किस तरीके से डिटरमाइन किए जाते हैं फ्री मार्केट में, इसके क्या लाभ है, इसकी क्या हानियां हैं, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट क्या होता है, managed floating exchange rate system क्या होता है, ये सब आप इसमें पढ़ोगे। और इसी के साथ ही आपकी फर्स्ट बुक हो जाएगी कंप्लीट। फिर आ जाएगी आपकी इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जो कि सेकंड बुक है, पूरी की पूरी थ्योरी की बुक है, आपको सिर्फ और सिर्फ याद करना है। काफी सारे अच्छे नंबर्स इसमें स्टूडेंट्स ला सकते हैं। इसमें आप पढ़ोगे डेवलपमेंट एक्सपीरियंस सबसे पहले 1947 से 90 तक, जो कि बहुत ही धीमा था और काफी सारा कंट्रोल सरकार का था। फिर उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में रिफॉर्म्स आए, क्योंकि हमारे देश की हालत बहुत ही खराब हो चुकी थी, हमारी इकोनॉमी बहुत ही खराब हो चुकी थी। तो इसमें आप पढ़ोगे कि brief introduction of the state of Indian economy on the eve of independence, यानी आजादी के समय हमारी भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो कैसे थी। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ नब्बे तक क्या क्या गोल्स रहे, किस तरीके से हमने इसको सेट किया, फाइव इयर्स जो प्लान थे उनके मुख्य बिंदु क्या थे, किन बातों पर ध्यान दिया जाता था, हमारे सामने क्या क्या परेशानियां आई, उन परेशानियों को दूर करने के लिए क्या क्या पॉलिसीज अपनाई गई, एग्रीकल्चर को किस तरीके से देखा सरकार ने, इंस्टीट्यूशनल एस्पेक्ट्स क्या अपनाए उसको सुधारने के लिए, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स की जो रूल्स एंड रेगुलेशन है इंडस्ट्रीज थे वो क्या थे, और फॉरेन ट्रेड की कंडीशन उस समय क्या थी, ये सब आप पढ़ोगे। उसके बाद आ जाओगे आप इकोनॉमिक रिफॉर्म सिंस नाइनटीन नाइनटी वन में। इसमें मेन थे एलपीजी यानी लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन एंड प्राइवेटाइजेशन, तो मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये पढ़ोगे आप। फिर पढ़ोगे आप डीमोनेटाइजेशन एंड जीएसटी का कंसेप्ट। फिर उसके बाद आ जाएगा current challenges facing Indian economy, यानी अब प्रेजेंट सिचुएशन में इंडियन जो इकोनॉमी है उसके सामने क्या क्या समस्याएं हैं। तो सबसे पहले ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन, यानी किस तरीके से एक पढ़ा लिखा समाज इकट्ठा किया जाए ताकि वो देश की प्रगति में भागीदारी बन सके। तो how people became resources, यानी पीपल को रिसोर्सेज किस तरीके से बनाए, ऑब्वियसली एजुकेशन अच्छी हो, उनकी हेल्थ अच्छी हो, तो यही सब आप इसमें पढ़ोगे कि एजुकेशन का क्या रोल है। फिर रूरल डेवलपमेंट यानी गाँव का जो विकास है वो किस तरीके से हो, तो वहां पर क्या क्या समस्याएं आ रही हैं, क्रेडिट एंड मार्केटिंग क्या है, रोल ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज वहां पर किस तरीके से अपना रोल अदा कर सकती हैं, जो एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन है, वहां पर जो किसानों की समस्याएं हैं, खेतों की समस्याएं, वो छोटे छोटे खेत होते हैं, तो ये सभी समस्याएं पढ़ोगे, इनका समाधान पढ़ोगे। और ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है ये पढ़ोगे। फिर आ जाएगा एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट में आप पढ़ोगे, एम्प्लॉयमेंट मतलब रोजगार, तो growth and changes in work force participation, तो इसमें आप ग्रोथ पढ़ोगे, वर्क फोर्स में क्या चेंजेस होते हैं वो पढ़ोगे, फॉर्मल एंड इनफॉर्मल सेक्टर्स में पढ़ोगे और उनमें क्या प्रॉब्लम्स एंड पॉलिसीज होती हैं वो पढ़ोगे। फिर आ जाएगा आपका सस्टेनेबल इकोनॉमिक डेवलपमेंट, यानी किस तरीके से विकास किया जाए कि वर्तमान की जरूरत तो पूरी हो ही हो, साथ ही भविष्य में जो हमारी जनरेशन आ रही है उसकी जरूरत पर भी कोई असर ना पड़े, तो ये सब आप पढ़ोगे। इसमें ग्लोबल वार्मिंग भी आप पढ़ोगे। फिर आता है आपका डेवलपमेंट एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया। इसमें आप कंपेयर करोगे इंडियन इकोनॉमी का पाकिस्तान और चाइना की इकोनॉमी से, क्योंकि चाइना, इंडिया एंड पाकिस्तान का जो डेवलपमेंट है वो लगभग साथ साथ हुआ था, लेकिन चाइना हमसे कहीं ज्यादा आगे निकल गई और पाकिस्तान हमसे कहीं गुना पीछे निकल गया। तो इन तीनों का कंपेयर आप इस चैप्टर में करोगे। तो इनमें क्या क्या इशू है, इकोनॉमिक ग्रोथ को लेकर करोगे, पॉपुलेशन को लेकर करोगे, सेक्टरल डेवलपमेंट क्या रहा और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स के बेसिस पर आप इनमें डिफ्रेंशिएट करोगे। तो इसी के साथ ही आपका जो economics का सिलेबस है वो होता है खत्म। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही साथ दबाएं बेल आइकन, जिससे कि हमारे आने वाले सभी न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिले सबसे पहले। जल्दी ही चैप्टर वाइज वीडियोस आने शुरू हो जाएंगे, इसीलिए चैनल को पक्के से सब्सक्राइब कर लें और अपने सभी फ्रेंड्स को ये वीडियो शेयर करें ताकि उनको भी सिलेबस के बारे में पता हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।